हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में और मैं हूं आपका दोस्त कपिल। और दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिर से swayam website के बारे में। तो दोस्तों पिछले दिनों में मैंने जो वीडियो अपलोड की थी कि हम किस तरीके से एक सर्टिफिकेट ले सकते हैं किसी भी कोर्स को ज्वाइनिंग करने के बाद, वो भी बिल्कुल फ्री में हम किसी भी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं इस वेबसाइट से और कैसे सर्टिफिकेट ले सकते हैं, वो मैंने सारी चीज़ पहले डिटेल में बताई थी, ठीक है। तो वो वाली वीडियो अगर आपने नहीं वॉच की है, अभी डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से वॉच कर लीजिए। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि स्वयं पर जाकर किस तरीके से आप किसी भी कोर्स को एनरोल कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद कैसे उसके लिए आप वहां पर स्टडी कर सकते हैं और कैसे उसकी क्विज को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ों को आज यहां पर कवर करूंगा। साइन अप से लेकर, मतलब कि अकाउंट को बनाने से लेकर कोर्स को ज्वाइन करने तक सारा प्रोसेस बताऊंगा। तो वीडियो में एंड तक जुड़े रहिए। तो आइए भी चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो देखिए दोस्तों, अभी हम यहाँ पर मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर पहुँच चुके हैं और यहाँ से मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे करना है सारे प्रोसेस को, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम swayam website को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो स्वयं क्या है, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था। इस वेबसाइट पर आपको गवर्नमेंट की ओर से बहुत सारे कोर्सेज मिलते हैं, बहुत सारे नेशनल कोऑर्डिनेटर इसमें जुड़े हुए हैं जो हमें यहाँ पर स्टडी करवाते हैं, ठीक है। तो पिछली वीडियो में आपको क्लियरली पता चल जाएगा, उसे जरूर देख लेना। तो देखिए अभी हम इस वेबसाइट को कर लेते हैं ओपन, ठीक है। तो जो स्वयं का जो सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि कोई भी स्वयं का कोऑर्डिनेटर कभी भी मनी के लिए डिमांड नहीं करता वाया ईमेल। तो आपको अगर कोई मेल ऐसा आता भी है, आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली उसे कर देना है ब्लॉक, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसकी सारी वेबसाइट हमें यहाँ पर दिखाई देगी, ठीक है। तो ये रहा इसका सारा इंटरफेस, तो ये सारा है। तो इसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में बताया हुआ है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे करना है साइन इन और कैसे होना है रजिस्टर, ठीक है। तो यहाँ पर साइन इन पर हम चले गए। तो उसके बाद देखिए आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस सारा ओपन हो जाएगा। तो अगर तो आपको यहाँ से साइन अप करना है तो यहाँ पर जाइए, यहाँ पर जाकर आपको अपनी सारी डिटेल फिल करनी पड़ेगी, फिर भी ईमेल देनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पर सिंपल तरीका बताता हूँ, आप क्या कर सकते हैं, अपनी जीमेल की आईडी से ही यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं। जैसे देखिए अगर हम सिंपली यहाँ पर साइन अप करते हैं तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर दिखाई देती हैं। तो आपको यहाँ पर सारी डिटेल फिल करनी पड़ेगी। अभी हम यहाँ से नहीं करने वाले हैं, सिंपली यहाँ से करने वाले हैं जो मैंने आपको पहले बताया अपनी जीमेल की आईडी से। तो मैं करता हूँ इस पर क्लिक। तो देखिए यहाँ पर अब ये मेरी ईमेल की आईडी मांग रहा है कि कौन सी जीमेल से मैं यहाँ पर इसमें लॉगिन करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर अभी कर लेता हूँ इस वाली आईडी से, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी जीमेल की आईडी से भी लॉगिन हो चुका हूँ। तो आप भी यही कीजिए, क्योंकि यहाँ से बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, सिर्फ अपनी जीमेल की आईडी से लॉगिन करना है और आप यहाँ पर इसके यूजर बन जाओगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि हमें कोर्स को कैसे ज्वाइन करना है। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी कोर्स कैटलॉग, हमारी साइन अप हो चुका है और हमने आईडी बना लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप ऑल पर कर दीजिए, ठीक है। तो जैसे हम ऑल पर करते हैं, आपके सामने देखिए ये सारे कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें कई सारे यहाँ पर कोर्सेज दिए हुए हैं। मैं नीचे को स्क्रॉल डाउन करता हूँ। तो अभी मान लीजिए कि आपको यहाँ पर किसी भी कोर्स को ज्वाइन करना है और उससे पहले मैं एक बात और बता दूं, मान लीजिए आपने यहाँ पर किसी कोर्स को सर्च किया, जैसे मैं अभी यहाँ पर सर्च करता हूँ डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है। तो इस पर मैंने यहाँ पर कर दिया अब।
सर्च, ठीक है। तो देखिए जैसे मैंने इस पर सर्च किया तो यहाँ पर आपको टू ऑप्शन आएंगे, आपको एक आएगा अपकमिंग का और एक आएगा ऑनगोइंग का, मतलब कि कौन सा अभी आप जिसमें एनरोलमेंट कर सकते हैं, जिसको ज्वाइन कर सकते हैं और जिसको आप ज्वाइन नहीं कर सकते, जो पहले से चल रहे हैं वो यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो अभी मेरे सामने एक यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा था कि अब मान लीजिए आपने जो कोर्स को ज्वाइन करना है वो अभी यहाँ पर एनरोलमेंट क्लोज पर आ चुका है, वो क्लोज हो चुका है, तो कैसे उसे ज्वाइन कर सकते हैं आप, क्या कोई तरीका है? दोस्तों एक बात बता दूं, यहाँ पर उस कोर्स को ज्वाइन करने का तो कोई तरीका नहीं है, लेकिन जब भी इसके जो कोर्स के वीक्स कंप्लीट हो जाएंगे तो यहाँ पर जैसे देखिए एनरोलमेंट एंड से यहाँ पर लिखकर आ चुका है, तो उससे जब वहाँ से स्टार्ट होकर 12 वीक्स हो जाएंगे तो उस तरीके की आपको उस टाइम तक वेट करनी पड़ेगी इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए। लेकिन अभी और बहुत सारे कोर्सेज हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारी कोर्स कैटलॉग मिल सकती है, तो आप ऐसे कई और कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी मैं बताता हूँ कि अगर आपको ऐसा कोर्स मिल जाए जो आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप उसे कैसे कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं किसी भी कोर्स को ले लेता हूँ, जैसे यहाँ पर देखिए डिजाइनिंग डिजिटल सॉल्यूशन, तो हमें ये वाले कोर्स को ज्वाइन करना है, तो कैसे, यहाँ पर सिंपली करना है क्लिक, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इस पर मैंने जब क्लिक किया तो इसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके से हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कोर्स स्टेटस अभी आने वाला है, कोर्स टाइप इलेक्टिव है, तो यहाँ पर ये लेवल इसका बताया हुआ है, कॉन्टिन्यूइंग एजुकेशन यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। यहाँ पर इसकी कुछ डिटेल्स बताई हुई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप यहाँ पर इसको स्टडी कर सकते हैं, ठीक है, पढ़ सकते हैं। और उसके बाद कोर्स लेआउट बताया हुआ है कि कौन कौन से सेक्शन इसमें होने वाले हैं, और यहाँ पर इस तरीके से ये सारे सेक्शंस होंगे, ठीक है, ये सारे कोर्सेज के जो सेक्शन होंगे वो वाले होंगे। और यहाँ पर इसका सारा करने के बाद आपको इसका सर्टिफिकेट भी आप ले सकते हो, जो मैंने पिछली वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है। तो अभी एक कोर्स के बारे में बात होगी, एक और आपको दिखा देता हूँ कोई भी यहाँ पर कोर्स। तो जैसे देखिए अभी स्टार्टिंग वाला कोर्स ही कोई ले लेते हैं, यहाँ पर हमें अकाउंटेंसी इलेवंथ पार्ट वन ये वाले कोर्स को यहाँ से करना है ज्वाइन। तो देखिए दोस्तों इस कोर्स को भी मैंने जब यहाँ पर ओपन किया तो देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले ऑप्शन दिखाई दे रहा है ज्वाइन का, तो यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कितने लर्नर्स ने और इसे एनरोल्ड अब तक कर लिया हुआ है, तो 305 जो है वो लोग हैं जिन्होंने इसे एनरोल्ड कर लिया हुआ है। और यहाँ पर देखिए इसका भी कोर्स स्टेटस अभी अपकमिंग है, मतलब कि ये आने वाला है और 24 वीक्स का ये कोर्स होने वाला है, ठीक है। इसकी एंड डेट कब तक की है एनरोल होने की, तो इसकी है 7 अक्टूबर 2022, तो उसके बाद आप इसमें ज्वाइन नहीं कर सकते। तो अगर आप चाहते हैं अकाउंटेंसी इलेवंथ पार्ट वन को ज्वाइन करना तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से आपको इसके सारे चैप्टर्स होंगे कि कैसे कैसे ये सभी स्टडी करवाने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिल जाएंगी, ठीक है। तो इस पर यह भी बताया हुआ है कि कौन से इंस्ट्रक्टर हैं वो आपको यहाँ पर कोर्सेज को देने वाले हैं, तो उस इंस्ट्रक्टर का यहाँ पर देखिए सभी बताया हुआ है, एनसीईआरटी से है, न्यू दिल्ली से है, जो आपको ये सारा बताने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कोर्स का सर्टिफिकेट तो ये भी आपको इसके बाद मिल सकता है अगर आप 70% या फिर अबव फाइनल असेसमेंट में स्कोर करते हैं तो। देखिए यहाँ पर ये चीज़ लिखी हुई है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको यहाँ पर मिल जाएंगे कोर्सेज, मैंने टू आपको बता दिए हैं, और आप अपनी मर्जी से किसी भी कोर्स को जाकर जो यहाँ पर अवेलेबल है उसे यहाँ पर ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के बाद स्टडी कीजिए। आपको पार्ट में जैसे जैसे आप उसे कंप्लीट करते जाएंगे एक एक अपने लेक्चर को, लेसन्स को, तो आपको वीकली बेसिस पर या फिर डेली बेसिस पर ऐसे ना आपको यहाँ पर मिलती रहेगी कोई ना कोई क्विज या फिर कोई ना कोई टेस्ट, जिससे क्या होगा आप ज़्यादा सीखने में हेल्प ले पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से ये सारा प्रोसेस है जो मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, तो ये वीडियो अब बन चुकी है। और अब आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ बेनिफिट लेना है इन सभी चीज़ों का, और किसी भी एक कोर्स को आप ज्वाइन कर लीजिए और वन बाय वन कर कर रखिए, और उसके बाद क्या होगा, आप यहाँ पर अपनी लर्निंग को गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब बात आती है, जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, किसी कोर्स को ज्वाइन कर लिया है और अब आप उसे देखना चाहते हो, तो वो कहाँ से आप देख सकते हो। जैसे देखिए आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर जो आपकी जीमेल आईडी शो कर रही होगी इस पर करना है क्लिक, और यहाँ पर आपको दिखेगा माई कोर्सेज। तो जैसे देखिए मैंने माई कोर्सेज पर क्लिक किया और अभी यहाँ पर मेरे पास कोई कोर्सेज नहीं है। तो अगर यहाँ पर मैंने कोई अपकमिंग के लिए एनरोल किया होता वो यहाँ से मिल जाना था, अगर मैंने कोई कंप्लीटेड किया होता तो वो यहाँ से मिल जाना था, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस था दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और हाँ दोस्तों अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। एक बात और है, लाइक भी अभी कर दो, ठीक है। तो दोस्तों ऐसी वीडियोस आपको और मिलती रहेंगी, तो जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई नई वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।